हाय फ्रेंड्स, कैसे हैं आप लोग? उम्मीद करता हूं कि आप लोग बेहद अच्छे होंगे एवं अपनी तैयारी मन से कर रहे होंगे। फ्रेंड्स, अभी के इस वीडियो के सेशन में हम लोग एम्स द्वारा जो junior ADMINISTRATIVE ASSISTANT अर्थात L.D.C POST के लिए 3 सितंबर 2023 को एग्ज़ाम जो लिया गया था उसके प्रश्न पत्र को देखेंगे। बहुत सारे ऐसे फ्रेंड हैं जिनका कि कमेंट आ रहा था कि एम्स भुवनेश्वर का वे एग्ज़ाम देने वाले हैं, साथ ही साथ AIIMS Kalyani, AIIMS Raebareli, AIIMS Rajkot, AIIMS Gorakhpur, AIIMS Nagpur और जितने भी नए एम्स एस्टेब्लिश किए गए हैं उन सभी एम्स के द्वारा जो है L.D.C POST के लिए विज्ञापन निकाला गया है। और वैसे एम्स जिसके द्वारा कि L.D.C POST के लिए विज्ञापन नहीं निकाला गया है उसके द्वारा भी विज्ञापन निकालने की तैयारी की जा रही है। तो यदि आप एम्स में junior ADMINISTRATIVE ASSISTANT अर्थात एलडीसी पद के विज्ञापन को भरे हैं या फिर आने वाले विज्ञापन का इंतज़ार कर रहे हैं कि आप विज्ञापन के निकलते ही उसका फॉर्म भरेंगे और उसकी तैयारी करेंगे, तो आपके लिए यह प्रश्न पत्र काफ़ी उपयोगी होगा। तो वीडियो को शुरू से लेकर के अंत तक देखें, इससे आपको इस बात की पूरी तरह से समझ आ जाएगी कि आखिर एम्स में जो है L.D.C POST के लिए परीक्षाएं ली जाती है उसमें प्रश्न किस प्रकार के आते हैं। साथ ही साथ आपको इस बात का भी अंदाज़ा इससे लगेगा कि आखिर आप यदि एग्जामिनेशन में देने जाएंगे तो आप जो है इस प्रश्न को किस प्रकार से सॉल्व कर पाएंगे। तो चलिए आइए शुरू करते हैं। अभी के इस वीडियो के सेशन में फ्रेंड्स हम बता दें कि जिस प्रकार से L.D.C POST के लिए एसएससी की पूर्व में जो परीक्षाएं ली जाती थी, अर्थात 50 मार्क्स के जनरल अवेयरनेस पूछे जाते थे, 50 मार्क्स के रीजनिंग से प्रश्न आता था, 50 मार्क्स का मैथ से प्रश्न आता था और 50 मार्क के इंग्लिश के पोस्ट इंग्लिश से प्रश्न आते थे, अर्थात कुल 200 प्रश्न आते थे। पूर्व में जिस तरह से एसएससी के द्वारा स्टाफ सिलेक्शन कमीशन अर्थात सेंट्रल एसएससी की बात मैं कर रहा हूं, उसके द्वारा L.D.C POST के लिए जिस प्रकार की परीक्षाएं ली जाती थी, समय 2 घंटे का दिया जाता था, ठीक उसी प्रकार से एम्स जितने भी हैं उसके द्वारा जो विज्ञापन निकाला जा रहा है उसमें लोअर डिविजनल क्लर्क अर्थात L.D.C POST के लिए भी कुल 200 प्रश्न आते हैं और उसमें जो है 2 घंटे का समय प्रश्न पत्र को सॉल्व करने के लिए दिया जाता है। कुल 50-50 भाग के अर्थात 50 मार्क्स के प्रश्न जीके के, जनरल अवेयरनेस के, 50 मार्क के प्रश्न रीजनिंग के, 50 मार्क के प्रश्न मैथ के एवं 50 मार्क के प्रश्न इंग्लिश से पूछे जाते हैं। तो अभी के इस वीडियो के सेशन में हम लोग जनरल अवेयरनेस को प्रश्न को देखेंगे।
वीडियो लंबा ना हो इसीलिए हम इसे पार्ट बाय पार्ट में जो है आपके लिए लेकर के आएंगे। हम लोग चलते हैं सीधे जनरल अवेयरनेस में। जनरल अवेयरनेस के प्रश्न पत्र को देखने के बाद आप पूरी तरह से यह अपने आप को आकलन भी कर पाएंगे कि यदि आप एम्स का एग्जामिनेशन देते हैं तो आखिर आप कितना जो है उसमें बना पा-, पाएंगे। तो चलिए आइए अब हम लोग जो है देखने वाले हैं पेज नंबर, ये आपका अब स्क्रीन पे रहा जनरल अवेयरनेस, ये बाईसवां नंबर पेज से शुरू है। ये सारे प्रश्न जो है एकदम हूबहू ओरिजिनल प्रश्न हैं। तो चलिए आइए देखते हैं कि पहला प्रश्न क्या है। पहला प्रश्न आपके स्क्रीन पे दिख रहा होगा, पूछा गया था मुद्रा स्फीति की अवधारणा किससे संबंधित है? राष्ट्रीय आय लेखांकन, उत्पादन एवं लागत, धन एवं बैंकिंग, सूक्ष्म वित्त संस्थान। तो इसका जो सही आंसर होगा वो उत्पादन एवं लागत है। ग्रीन कलर के जो टिक आउट किए हुए हैं वे जो हैं सभी सही आंसर को इंगित करते हैं। तो उम्मीद करता हूं कि पहला प्रश्न जो है यह इकोनॉमिक्स सेक्शन का है और आप इसे पढ़े होंगे। इकोनॉमिक्स सेक्शन से जो मुद्रास्फीति वगैरह का जो टॉपिक है उससे यह प्रश्न डाला गया है। तो सही जवाब इसका उत्पादन एवं लागत होगा। दूसरा नंबर प्रश्न देखिए, यह जनगणना से है। जैसा कि आप जानते हैं कि जनगणना से जो है काफ़ी प्रश्न पूछा जाता है, चाहे वो भारत की कोई भी एग्जामिनेशन हो, चाहे आप स्टेट लेवल पीएससी की बात करें, एसएससी हो, रेलवे हो या फिर कोई भी परीक्षा हो, तो उसमें जो है जनगणना से ज़रूर प्रश्न पूछा जाता है। यदि आप जनगणना नहीं टॉपिक पढ़े हैं तो अभी भी आपके पास समय है, आप ज़रूर पढ़ लें। हो सकता है कि आने वाली एग्जाम में जो है जनगणना से प्रश्न आ जाए, या फिर ये जो पचास प्रश्न हम लोग जनरल अवेयरनेस के करने वाले हैं, ऐसा भी संभव है कि इससे दो या तीन प्रश्न आपके हूबहू आ जाए, क्योंकि कई बार ऐसा होता है कि एम्स के जो पेपर लिए जाते हैं परीक्षा एजेंसी के द्वारा, उसमें से कई बार हूबहू प्रश्न जो है दूसरे पाली में पूछे गए हैं। तो चलिए आइए दूसरा नंबर प्रश्न देखिए। दो हज़ार ग्यारह की जनगणना के अनुसार भारत के किस राज्य में साक्षरता दर सबसे अधिक है? निश्चित रूप से आप इसका आंसर जानते होंगे, केरल इसका सही जवाब है। सबसे अधिक जो है साक्षरता दर जो है वो केरल में है। चलिए तीसरा नंबर प्रश्न देखिए, कपड़ा उद्योग में प्रमुखता के कारण भारत के किस शहर को पूर्व का मैनचेस्टर कहा जाता है? सही जवाब अहमदाबाद है, बिल्कुल सही आंसर है। लूसेंट यदि आप पढ़ते होंगे तो उसमें यह प्रश्न हूबहू लिखा हुआ है कि पूर्व का मैनचेस्टर जो है वो अहमदाबाद को कहा जाता है। क्यों? तो कपड़ा उद्योग में प्रमुखता के कारण। चौथा नंबर प्रश्न देखिए, किस, किस राजवंश ने गुप्तोत्तर काल के दौरान उत्तर भारत पर शासन किया और जिसे अक्सर समकालीन गुप्त कहा जाता है? तो ऑप्शन से आप इसे पकड़ सकते हैं, मौखरी राजवंश, चालुक्य, कुषाण, चोल।
तो कह रहा है क्या कि कौन सा राजवंश जो है वो गुप्तोत्तर, यानी गुप्तोत्तर का मतलब हुआ गुप्त काल के बाद उत्तर भारत पर जो है शासन किया था। तो गुप्त काल के बाद जो है यहाँ पे जो भी होगा उसमें मोखरी राजवंश जो है इसका सही जवाब होगा। चलिए आइए पांचवा नंबर प्रश्न देखिए। पांचवा नंबर प्रश्न आपके स्क्रीन पे दिख रहा है और काफ़ी आसान प्रश्न है। यह प्रश्न जो है आपसे गलत नहीं होना चाहिए यदि आप एक प्रतियोगिता परीक्षा की तैयारी करते हैं। काफ़ी आसान प्रश्न है। भारत में केंद्र शासित प्रदेश की कुल संख्या, तो आप जानते ही हैं कि केंद्र शासित प्रदेश की कुल संख्या जो है वो आठ है। और यदि कुल राज्यों की बात करें तो राज्यों की कुल संख्या अभी कितना हो गई है, अट्ठाईस हो गई है, क्योंकि जम्मू कश्मीर को जो है आप जानते ही हैं कि डिवाइड कर दिया गया। भारत में पहले जो है उनतीस राज्य थे, लेकिन अभी राज्यों की कुल संख्या अट्ठाईस हो गई है और केंद्र शासित प्रदेश की कुल संख्या भी आठ हो गई है। चलिए आइए छठा नंबर प्रश्न देखिए। कौन सा संस्थान भारत के अग्रणीय नृत्य विद्यालयों में से एक माना जाता है और विभिन्न शास्त्रीय नृत्य रूपों को बढ़ावा देने के लिए जाना जाता है? तो इसका सही जो आंसर होगा वो कला क्षेत्र फाउंडेशन होगा। कला क्षेत्र फाउंडेशन जो है ये डांसिंग स्कूल है। तो आपको यही पूछा गया है कि डांसिंग स्कूल कौन सा है, तो ये कला क्षेत्र जो है फाउंडेशन इसका सही जवाब होगा। चलिए आइए सातवां नंबर प्रश्न देखिए। कहता है कि किस नदी को जो है बिहार का शोक कहा जाता है। बेहद आसान प्रश्न है, खास करके यदि आप बिहार राज्य से हैं तो आप तो इस प्रश्न का आंसर जानते ही होंगे कि बिहार का शोक जो है वो कोसी नदी को कहा जाता है, क्योंकि कोसी के कारण जो है खास करके उत्तर बिहार में काफ़ी जो है बाढ़ आती है और बाढ़ के कारण जो है बहुत जान माल की क्षति होती है और जो है इससे कई संसाधन भी जो है अपंग होते हैं। साथ ही साथ कई जो है मतलब कह सकते हैं कि एक यह विपदा के रूप में आती है, खास करके उत्तर बिहार में। यही कारण है कि कोसी नदी को उत्तर बिहार ही नहीं बल्कि पूरे बिहार के लिए शोक माना गया है। चलिए आइए आठवां नंबर प्रश्न देखिए। किस किस नृत्य शैली की विशेषता जटिल हाथ मुद्रा और चेहरे के भाव हैं? तो भारतनाट्यम जो कि तमिलनाडु राज्य में काफ़ी फेमस है। आप जानते होंगे कि भारतनाट्यम की जो उत्पत्ति है वो भी साउथ इंडिया के तमिलनाडु राज्य से है। तो तमिलनाडु का जो है यह भारतनाट्यम नृत्य काफ़ी फेमस है और इसकी शैली की विशेषता यह है कि इसमें जो है हाथ और चेहरे के जो है भाव को उसको कम्प्लेक्स जो है पोजीशन में, कम्प्लेक्स जो है हाव भाव में प्रदर्शित किया जाता है। चलिए आइए <clears throat> नौवां नंबर प्रश्न देखिए। कहता है भारत में किस सरकारी पहल का उद्देश्य विभिन्न मॉडर्न अर्थात आधुनिक पारंपरिक कौशल में अल्पसंख्यक युवाओं के कौशल को उन्नत करना है? तो सही जवाब इसका होगा सीखो और कमाओ। सीखो और कमाओ जो है यह एक गवर्नमेंट का पहल है और इसका उद्देश्य जो है वो विभिन्न आधुनिक पारंपरिक कौशल में अल्पसंख्यक युवाओं के कौशल को बढ़ावा देना है। दसवां नंबर प्रश्न देखिए।
स्वयं सहायता समूह और गैर सरकारी संगठन निम्न को बढ़ावा देने में सहायक है। औद्योगिकरण, बेरोजगारी तो बिल्कुल नहीं होगा, गरीबी बिल्कुल नहीं होगा। अब बात बच गया औद्योगिकरण एवं सूक्ष्म वित्त संस्थान। तो देखिए स्वयं सहायता समूह है और गैर सरकारी संगठन एनजीओ है, तो ये जो है एनजीओ जो है औद्योगिकरण में बढ़ावा नहीं देगा और स्वयं सहायता समूह तो बिल्कुल ही नहीं देगा। तो इसका सही जवाब क्या होगा? सूक्ष्म वित्त संस्थान जो है वो एनजीओ और स्वयं सहायता समूह दोनों को बढ़ावा देने में सहायक है। चलिए आइए ग्यारहवां नंबर प्रश्न देखिए। ग्यारहवां है 2030 तक भारत ने सकल घरेलू उत्पाद की उत्सर्जन तीव्रता को कितने कम करने का वादा किया है? तो सही जवाब इसका है 43 से 45 प्रतिशत। चलिए बारहवां नंबर प्रश्न देखिए। हम लोग जल्द जल्द वीडियो लंबा ना हो इसीलिए जो है हम लोग इसको तेज गति से देख रहे हैं ताकि कम समय में हम लोग सभी 50 प्रश्न को देख सकें। बारहवां नंबर प्रश्न है, कौन सी फसल भारत की मुख्य खाद्य फसल है और मुख्य रूप से खरीफ मौसम के दौरान उगाई जाती है? तो इसका सही जवाब जो है वो चावल होगा। चावल जो है भारत की एक प्रमुख खाद्य फसल है और यह खरीफ फसल भी है, अर्थात खरीफ मौसम के समय भी जो है चावल का उगाव किया जाता है। खरीफ फसल कौन-कौन से हैं और रबी फसल कौन-कौन से हैं, इसके लिए ट्रिक्स जो है बेहद ही जल्द जो है Knowledge Track 24 के इस ऑनलाइन मंच पे हम आपके लिए लाएंगे। चैनल में आप बने रहें बने रहें और यदि आप पहली बार आए हैं तो चैनल को सब्सक्राइब करना ना भूलें। चलिए इसके बाद तेरहवां नंबर प्रश्न देखते हैं हम। तेरहवां है, भारत में कौन से चार महानगर हैं? तो महानगर पूछा जा रहा है तो मुंबई, चेन्नई, कोलकाता और दिल्ली, ये जो हैं आपके महानगर हैं। देखिए राजधानी जो है कहीं पर भी जो है वो महानगर की श्रेणी में प्रायः इंडिया में आए हुए हैं। तो और सब भी जो ऑप्शन है, जैसे देखिए इंदौर है, तो इंदौर जितना है तो इंदौर मध्य प्रदेश में पड़ता है और मध्य प्रदेश में भोपाल जो है महानगर है, इंदौर नहीं है। तो इंदौर वाला ऑप्शन जैसे ही आया आपका तो ये सारा जितना है तीनों में इंदौर है, तो आप इसको लेमिनेट करके सही जवाब बना सकते थे। इंदौर वाला तीनों ऑप्शन नीचे से गलत होगा और पहला नंबर जो ऑप्शन है मुंबई, चेन्नई, कोलकाता और दिल्ली, ये चारों राजधानियां हैं और ये सभी जो है चारों महानगर की श्रेणी में आते हैं, क्योंकि महाराष्ट्र की राजधानी मुंबई हो गया, तमिलनाडु का चेन्नई हो गया, पश्चिम बंगाल का कोलकाता हो गया और दिल्ली की राजधानी तो नई दिल्ली है, आप जानते ही हैं। तो सही जवाब इसका पहला होगा। चलिए चौदहवां नंबर प्रश्न देखिए, आर्थिक विकास का कौन सा पहलू ग्रामीण क्षेत्रों में रहने की स्थिति और आर्थिक अवसरों को बढ़ाने पर केंद्रित है? तो इसका सही जवाब है ग्रामीण विकास। ग्रामीण विकास जो है इसका सही ऑप्शन अगर चारों आप पढ़ेंगे तो आप निश्चित रूप से इसका जवाब सही सही दे सकते हैं, ऐसा हमें विश्वास है। ऑप्शन को देख करके ही आप छांटने का प्रयास करें।
ऐसे प्रश्न जो है अगर आप ऑप्शन सही से पढ़ेंगे तो आपको समझ में आ जाएगा कि इसका सही आंसर क्या होगा। पंद्रहवां नंबर प्रश्न देखिए, ग्यारहवें अर्थ अवार्ड केयर में वर्ष 2022 के लिए सामुदायिक आधारित जलवायु कार्रवाई के लिए पुरस्कार किसने जीता है? तो ये ग्राम विकास ने जीता है। ये करंट से जुड़ा हुआ क्वेश्चन है। सोलहवां नंबर क्वेश्चन देखिए, during which period did the iron age in India take place. कह रहा है कि किस पीरियड में जो है आयरन एज जो है वो स्थान ग्रहण किया था। तो इसका सही जवाब होगा पंद्रह सौ बीसी से लेकर के दो सौ बीसी के बीच। इसके बाद देखिए सत्रहवां नंबर प्रश्न देखिए, काफ़ी आसान प्रश्न है और काफ़ी इम्पोर्टेंट है, कई बार विभिन्न परीक्षाओं में पूछा भी गया है। स्वर्णिम चतुर्भुज भारत के किन किन महानगरों को जोड़ने वाला राजमार्ग राजमार्ग का नेटवर्क है? तो आपको याद रखना है कि स्वर्णिम चतुर्भुज के अंतर्गत जो है कौन कौन सा महानगर जुड़ा हुआ है। तो याद रखिएगा दिल्ली, मुंबई, कोलकाता और चेन्नई, ये चार जो महानगर हैं वो स्वर्णिम चतुर्भुज परियोजना के अंतर्गत जुड़े हुए हैं और ये जो है वो रोड का नेटवर्क है अथवा अर्थात कौन सा नेटवर्क है, तो ये राजमार्ग अर्थात ये रोड का जो है नेटवर्क है स्वर्णिम चतुर्भुज। इसके अंतर्गत जो है चार महानगर को जोड़ने का प्लान किया गया है। इसके बाद अठारहवां नंबर प्रश्न देखिए, भारत 2022 से विक्रम सॉरी फरवरी 2022 से विक्रम साराभाई अंतरिक्ष केंद्र के निदेशक कौन है? तो विक्रम साराभाई अंतरिक्ष केंद्र के जो डायरेक्टर हैं फरवरी 2022 से वो है डॉक्टर एस उन्नीकृष्णन नागर। इसके बाद उन्नीसवां नंबर प्रश्न देखिए, निम्नलिखित में से कौन सा राष्ट्रीय उद्यान एक सींग वाले गेंडे की आबादी के लिए जाना जाता है? काफ़ी आसान प्रश्न है, काजीरंगा राष्ट्रीय उद्यान जो है वो एक सींग वाले गेंडे की आबादी के लिए जाना जाता है। बीसवां नंबर प्रश्न देखिए, 1925 में हिंदू राष्ट्रवादी संगठन राष्ट्रीय स्वयंसेवक संघ आरएसएस की स्थापना किसने की? तो केशव बलिरामा बलिराम हेडगवार जी। इसका जो है ऑप्शन तीसरा जो है सही जवाब इसमें से होगा। 1925 ईस्वी में जो है आरएसएस की स्थापना जो है केशव बलिराम हेडगवार के द्वारा किया गया था। आसान प्रश्न है, कई बार रेलवे में भी पूछा गया है। यदि आप रेलवे के भी तैयारी कर रहे होंगे या कभी प्रश्न पत्र देखे होंगे तो उसमें ये आपको क्वेश्चन दिखने को मिला होगा। चलिए इक्कीसवां नंबर प्रश्न देखिए। इक्कीसवां नंबर प्रश्न जो है इसकी आपके स्क्रीन पे ये रहा। निम्नलिखित में से कौन सा बजट जुटाने और उन्हें अर्थव्यवस्था के विभिन्न क्षेत्र में निवेश की ओर ले जाने में महत्वपूर्ण भूमिका निभाता है? तो सही जवाब इसका होगा ऑप्शन नंबर पहला, अर्थात वित्तीय संस्थाएँ।
चलिए बाईसवां नंबर प्रश्न देखिए, इकोनॉमिक्स जो है पाँच छः प्रश्न पूछे गए हैं, तो इकोनॉमिक्स का सेक्शन को आप निश्चित रूप से पढ़ लें, क्योंकि हाल के एग्जामिनेशन में यह देखा गया है कि प्रश्नों को कॉम्प्लेक्स करने के लिए इकोनॉमिक्स का सेक्शन दिए जा रहे हैं। तो वैसे भी अगर आप फॉर्म भरे हैं या अन्य परीक्षाओं की तैयारी कर रहे हैं तो ज़रूर इकोनॉमिक्स को पढ़ें, क्योंकि इकोनॉमिक्स का प्रश्न आने के बाद बहुत सारे स्टूडेंट जो नहीं पढ़े हुए हैं वे कंफ्यूज कर जाते हैं और परीक्षा में प्रश्न को गलत बना करके आ जाते हैं। बाईसवां नंबर प्रश्न देखिए, शुद्ध राष्ट्रीय उत्पाद एन एन पी किसके बराबर है? तो यह जो है सकल राष्ट्रीय उत्पाद घटाव मूल्यह्रास के बराबर होता है। तेईसवां नंबर प्रश्न देखिए, भारतीय नृत्य के क्षेत्र में उत्कृष्ट योगदान के लिए भारत सरकार द्वारा कौन सा प्रतिष्ठित पुरस्कार दिया जाता है? तो ये संगीत नाटक अकादमी पुरस्कार जो है दिया जाता है। ऑप्शन को देखिए, पद्मश्री नहीं होगा, भारत रत्न भी नहीं होगा, साहित्य अकादमी पुरस्कार भी नहीं होगा, तो संगीत नाटक अकादमी पुरस्कार ही इसका सही जवाब होगा। चौबीसवां नंबर प्रश्न देखिए, कौन सा रेगिस्तान भारत के उत्तर पश्चिमी क्षेत्र में स्थित है और वहाँ रेत के टीलों के विशाल विस्तार के लिए जाना जाता है? पूछा जा रहा है कि कौन सा जो है रेगिस्तान भारत के उत्तर पश्चिम क्षेत्र में स्थित है और रेत के टीला के विशाल विस्तार के लिए वह जाना जाता है, तो थार रेगिस्तान होगा, क्योंकि थार रेगिस्तान जो है वो भारत के उत्तर पश्चिमी क्षेत्र में स्थित है। चलिए आगे देखिए, आगे जो है कक्ष का रंग ऑप्शन से भी आप छांट करके बना सकते थे। कक्ष का रंग तो पश्चिमी पश्चिमी क्षेत्र की तरफ हो जाएगा, पूर्वी तटीय मैदान तो आपका होगा नहीं, दक्कन का पठार भी नहीं होगा, तो सही इसका आंसर कौन सा होगा? तो थार रेगिस्तान होगा। इसे भी रेगिस्तान पूछा जा रहा है, तो आप जो है उत्तर पश्चिम के क्षेत्र की दिशा में जो है थार रेगिस्तान ही है, तो सही जवाब ऑप्शन नंबर तीसरा होगा। चलिए आइए अगला फ्रेंड हम लोग प्रश्न देखते हैं। पच्चीसवां नंबर कहता है which launcher has injected Chandrayaan three into intended orbit. ये चंद्रयान थ्री से जो है रिलेटेड प्रश्न है, तो L M L V M three M four जो है, L V M three M four ये लॉन्चर था जो कि इंजेक्टेड किया गया था चंद्रयान थ्री के द्वारा, जो कि इंटेंडेड ऑर्बिट के दौरान जो है प्रोजेक्ट के रूप में इसका इस्तेमाल किया गया था। तो सही आंसर इसका ऑप्शन नंबर दूसरा होगा। चलिए छब्बीसवां नंबर प्रश्न देखिए, महिला सम्मान बचत प्रमाण पत्र के लिए वार्षिक ब्याज दर क्या है? यह भी करंट से जुड़ा हुआ क्वेश्चन है, तो 7.5 प्रतिशत इसका सही आंसर होगा। सत्ताईसवां नंबर प्रश्न देखिए, किस भाषा का उपयोग अधिकांशतः बौद्ध धर्म ग्रंथों और ग्रंथों की रचना के लिए मुख्य रूप से किया गया था? संस्कृत, पाली, प्राकृत, तमिल। तो इसका सही जवाब होगा पाली। देखिए, प्रश्न को थोड़ा सा ट्विस्ट कर दिया गया है। जनरली सभी स्टूडेंट पढ़ते हैं कि बौद्ध धर्म की भाषा क्या थी, अर्थात बौद्धों के समय में सबसे प्रचलित भाषा क्या थी, तो पाली। सभी को याद है कि बौद्ध जो है वो पाली भाषा के लिए प्रमुख रूप से जाने जाते थे। बौद्ध धर्म जो है उसका प्रसार भी जो है पाली भाषा में हुआ था। तो थोड़ा सा ट्विस्ट कर दिया गया है कि किस भाषा का उपयोग अधिकांश बौद्ध धर्म ग्रंथों और उसकी रचना के लिए, ग्रंथों की रचना के लिए मुख्य रूप से किया गया था। थोड़ा सा आप अगर दिमाग लगा करके प्रश्न को बनाते हैं ना, तो निश्चित रूप से यह प्रश्न आपका बिल्कुल सही होगा। इस टाइप के प्रश्न को एग्जामिनर अगर कितने भी ट्विस्ट करके, कॉम्प्लेक्स करके आपके सामने रिप्रेजेंट करे और आप थोड़ा सा दिमाग लगा करके बना लें तो निश्चित रूप से सही होगा। जैसे ही बौद्ध धर्म ग्रंथ हुआ तो आप तो वैसे भी जानते ही हैं कि बौद्ध धर्म में जो है वो पाली भाषा का जो है काफ़ी प्रचार प्रसार हुआ था। तो इसका सही जवाब निश्चित रूप से पाली होगा। वहीं जैन धर्म अगर आता तो उसमें प्राकृत भाषा होता, संस्कृत भाषा तो होगा ही नहीं, तमिल भाषा होगा ही नहीं। बौद्ध धर्म ग्रंथ जैसे ही पूछ दिया तो सही जवाब जो है आंख मूंद करके हम लोग इसका पाली देंगे। तो उम्मीद करता हूँ कि इस तरह के प्रश्न जो है आप बिल्कुल रूप से सही बनाएंगे। अट्ठाईसवां नंबर प्रश्न देखिए, निम्नलिखित में से कौन सा पवित्र ग्रंथ हिंदू धर्म में सबसे पुराना एवं सबसे महत्वपूर्ण माना जाता है? तो वैदिक साहित्य होगा। आप जानते ही हैं कि वेद जो है और उससे जुड़ा हुआ वैदिक साहित्य जो है हिंदू धर्म का सबसे पुराना और सबसे महत्वपूर्ण रचना माना जाता है और यह जो है ग्रंथ के रूप में इसे मान्यता दिया गया है। उनतीसवां नंबर प्रश्न देखिए, कहता है किसी समाज के संचालन के लिए आवश्यक बुनियादी भौतिक और संगठनात्मक संरचनाओं और सुविधाओं जैसे परिवहन, संचार और ऊर्जा प्रणालियों को क्या संदर्भित करता है? तो इसका सही जवाब होगा अवसंरचना। चलिए आइए तीसवां नंबर प्रश्न देखिए, काफ़ी प्रश्न आसान है और बिल्कुल ही यह प्रश्न गलत नहीं होना चाहिए। यदि आप एक कॉम्पिटिटिव एग्जामिनेशन की तैयारी करते हैं तो इस प्रकार के प्रश्न बिल्कुल गलत नहीं होनी चाहिए। प्रश्न है, विजयनगर साम्राज्य जो कि दक्षिण भारत का एक शक्तिशाली साम्राज्य में से एक था, की स्थापना किसने की? तो आप जानते ही हैं कि विजयनगर साम्राज्य की स्थापना जो है वो 1336 ईस्वी में हरिहर एवं बुक्का नामक दो सगे भाइयों ने अपने पिता संगम के नाम पर की थी। तो संगम राजवंश जो है हरिहर एवं बुक्का के पिता जो कि संगम नाम था, उन्हीं के नाम पर संगम राजवंश की स्थापना हरिहर एवं बुक्का ने की थी। तो सही जवाब ऑप्शन नंबर दूसरा हरिहर एवं बुक्का होगा। चलिए इकतीसवां नंबर प्रश्न देखिए, भांगड़ा नृत्य शैली भारत के किस राज्य से संबंधित है? तो सही जवाब पंजाब होगा। पंजाब में जो है भांगड़ा काफ़ी फेमस नृत्य शैली है। चलिए बत्तीसवां नंबर प्रश्न देखिए, कोवैक्सीन को कोविड महामारी के दौरान किस भारतीय कंपनी द्वारा डेवलप किया गया था? तो भारत बायोटेक के द्वारा।
आप जानते ही हैं कि कोविड के समय जो है दो ही वैक्सीन हमारे इंडिया में मुख्य रूप से प्रचलित हुई थी। एक था आपका कोवैक्सीन और दूसरा क्या था, कोविशील्ड। तो कोवैक्सीन को जो है वो भारत बायोटेक के द्वारा निर्मित किया गया था। चलिए अगला आइए तैंतीसवां नंबर प्रश्न जो है हम लोग देखेंगे। वीडियो लंबा ना हो इसलिए हम लोग इसको जल्द जल्द देखते हैं ताकि आप कम समय में जो है अधिक से अधिक जानकारी ले सकें। तैंतीसवां नंबर प्रश्न देखिए, कौन सा जैन त्यौहार भगवान महावीर के आध्यात्मिक जागरण अर्थात निर्वाण की स्तुति करवाता है और प्रार्थना, ध्यान और धर्मार्थ कृत्यों द्वारा मनाया जाता है? तो ये महावीर जयंती होगा। देखिए और सब जो भी ऑप्शन दिए गए हैं ना, आप एकदम उसको एलिमिनेट कर सकते थे कि दीपा दिवाली तो होगा नहीं, पर्युषण भी नहीं होगा, नवपद होली भी नहीं होगा, ये ये पारसी समूह के द्वारा मनाया जाता है। तो इसका सही जवाब जो है भगवान महावीर से जुड़ा हुआ जो है एकदम आप आसानी से थोड़ा भी दिमाग लगा करके महावीर जयंती इसका सही जवाब दे सकते थे। चलिए अगला चौंतीसवां नंबर प्रश्न देखिए, कहता है मानव विकास सूचकांक ह्यूमन डेवलपमेंट इंडेक्स एक समग्र माप है जिसका उपयोग किन संकेतों के आधार पर किसी देश की विकास स्थिति का आकलन करने के लिए किया जाता है। तो इसका ऑप्शन नंबर तीसरा सही जवाब है, जीवन प्रत्याशा, शिक्षा, स्कूली शिक्षा के औसत वर्ष और प्रति वर्ष संकलन राष्ट्रीय आय। चलिए आइए पैंतीसवां नंबर प्रश्न देखते हैं। कहता है बारहवीं शताब्दी एडी के किस महान भारतीय गणितज्ञ एवं खगोल शास्त्री को उनके कार्य आर्यभट्टीय और आर्यभट्टम सिद्धांत के लिए जाना जाता है? निश्चित रूप से आप प्रश्न को पढ़ के ही इसका आंसर समझ गए होंगे। इसका सही जवाब आर्यभट्ट होगा। आर्यभट्ट ने ही आर्यभट्टीय एवं आर्यभट्ट सिद्धांत नामक दो जो है शास्त्रों का रचना किया था, तो सही जवाब इसका होगा आर्यभट्ट। चलिए छत्तीसवां नंबर देखिए, कहता है ऋग्वेद वैदिक साहित्य का सबसे पुराना और सबसे महत्वपूर्ण पाठ है। ऋग्वेद में कितने सूक्ति पाए जाते हैं? तो इसका सही जवाब दस सौ अट्ठाईस है। इससे पूर्व इस प्रकार के जो भी जीके एवं जीएस के महत्वपूर्ण आपको टॉपिक है, महत्वपूर्ण जो तथ्य हैं, आंकड़े वाले तथ्य हैं, डेट है, उसके लिए हमने वीडियो Knowledge Track 24 के चैनल पर प्रोवाइड कर दिया है। यदि आप नए हैं तो आप ज़रूर जा कर के वीडियो के सेक्शन को खंगालिए, उसमें आपको एक लंबा वीडियो 32 या 33 मिनट का दिखेगा, जिसमें इस प्रकार के जितने भी डेट, दिनांक, तथ्य, डाटा से संबंधित हैं, हिस्ट्री से, वो सारे हमने डाल दिए हैं। और यदि आप उसको पढ़ लेंगे ना तो मैं गारंटी के साथ कह सकता हूं कि यदि इस प्रकार के प्रश्न आएंगे तो बिल्कुल नहीं छूटेगा। आप जाइए वीडियो के सेक्शन में देखिए, हमने प्लेलिस्ट में भी शायद मेडाइवल और मॉडर्न हिस्ट्री के मेडाइवल और एंशियंट हिस्ट्री के शॉर्ट ट्रिक्स के माध्यम से भी आपको बताया है। उस सेक्शन में या फिर वीडियो के सेक्शन में आप देखिएगा, आपको मिल जाएगा। जितने भी डेट तथ्य वाले इस तरह के प्रश्न हैं वो सारे निचोड़ करके हमने एक जगह लिख दिया है। बस आप उन्हें जाइए और जा कर के याद कीजिए, आपका काम काफ़ी आसान हो जाएगा। इस तरह के प्रश्न यदि एग्जाम में कहीं भी आपसे पूछे जाएंगे तो आप उसको निश्चित रूप से बना सकते हैं। तो इसका सही जवाब 228 होगा, जो कि हमने आपको इससे पूर्व भी बताया था। चलिए सत्ताईसवां नंबर प्रश्न देखिए। ब्रह्म समाज एक सामाजिक धार्मिक सुधार आंदोलन की स्थापना 1828 ईस्वी में किसके द्वारा की गई थी? एकदम बिल्कुल आसान प्रश्न है। आप जानते हैं कि राजा राम मोहन राय के द्वारा 1828 ईस्वी में ब्रह्म समाज की स्थापना की गई थी। इसका सही जवाब ऑप्शन नंबर तीसरा होगा। अड़तीसवां नंबर प्रश्न देखिए, स्वतंत्र भारत के प्रथम राष्ट्रपति एकदम आसान है, डॉक्टर राजेंद्र प्रसाद, बिहार के सिवान के जीरादेई नामक स्थान पे रहने रह, जीरादेई नामक स्थान के रहने वाले थे और ये डॉक्टर राजेंद्र प्रसाद भारत के प्रथम राष्ट्रपति थे। कौन नहीं जानता है इसको? इसका आंसर बिल्कुल ये काफ़ी आसान प्रश्न था। उनतीसवां नंबर प्रश्न देखिए, कौन सी प्राचीन भारतीय सभ्यता अपने सुनियोजित शहरों, उन्नत जल निकासी प्रणालियों और निकास में पक्की ईंटों के उपयोग के लिए जानी जाती है? तो सिंधु घाटी सभ्यता इसका सही जवाब होगा। काफ़ी आसान है, कई बार यह प्रश्न पूछा गया है। वास्तव में सिंधु घाटी सभ्यता अपनी सुनियोजित शहर प्रणाली, उन्नत जल निकासी की व्यवस्था, रोड निर्माण और पक्की ईंटों के प्रयोग के लिए जानी जाती है। तो इसका सही आंसर आपका चौथा नंबर ऑप्शन होगा। चाल इसके बाद चालीसवां नंबर प्रश्न को हम लोग देखने वाले हैं। चालीसवां नंबर प्रश्न आपके स्क्रीन पे ये रहा। भारतीय स्वतंत्रता अधिनियम जिसने भारत को स्वतंत्रता प्रदान की, किस वर्ष अधिनियमित किया गया था? तो देखिए, भारतीय स्वतंत्रता अधिनियम जो है उन्नीस सौ सैंतालीस ईस्वी में अधिनियमित किया गया था। इसके बाद इकतालीसवां नंबर प्रश्न देखिए, इकतालीसवां नंबर प्रश्न भी काफ़ी आसान प्रश्न है। यदि आप हिस्ट्री, मेडाइवल हिस्ट्री का सेक्शन थोड़ा भी पढ़े होंगे तो इस प्रश्न को बखूबी आसानी से आप जवाब दे सकते हैं। प्रश्न आपका पूछा गया है, दिल्ली सल्तनत की पहली महिला शासिका जिसने 1236 एडी से 1240 एडी तक शासन किया, तो सही जवाब रजिया सुल्तान होगा, जो कि इल्तुतमिश की बेटी थी। तो रजिया सुल्तान दिल्ली सल्तनत की पहली एवं एकमात्र महिला शासिका थी जिसने कि 1236 एडी से लेकर के 1240 एडी तक शासन किया था और 1240 एडी में जो है इनकी मृत्यु कुर्थोल नामक स्थान पर हो गया था। तो आप निश्चित रूप से इसका जवाब जानते होंगे, ऐसा मैं विश्वास के साथ कर सकता हूँ। जो पुराने स्टूडेंट होंगे वे तो बिल्कुल ही जाने हो, जानते होंगे, जो नए स्टूडेंट हैं वो जो है नहीं जानते होंगे, ऐसा हो सकता है। बयालीसवां नंबर देखिए, भारतीय रिजर्व बैंक आरबीआई विनियमन एवं पर्यवेक्षण सुपरवाइजिंग के लिए जिम्मेदार है। तो भारत में मौद्रिक नीति के लिए याद रखिएगा, भारत में मौद्रिक नीति जो है उसके लिए आरबीआई अर्थात रिजर्व बैंक ऑफ इंडिया जो है विनियमन एवं सुपरवाइजेशन दोनों के लिए जो है रिस्पॉन्सिबल है। तो इसका सही जवाब ऑप्शन नंबर चौथा है। तैंतालीस नंबर देखिए, काफ़ी आसान प्रश्न है, ताजमहल किस वस्तु कला शैली का प्रतिष्ठित स्मारक है? तो ये मुगल वास्तुकला का है। सभी जानते हैं कि ताजमहल को शाहजहाँ ने बनवाया था और शाहजहाँ जो है वो मुगल राजवंश के एक शासक थे। तो निश्चित रूप से इसका जो आंसर है वो मुगल वास्तुकला ही होगा, क्योंकि ताजमहल जो है मुगल वास्तुकला में मुगल राजवंश के समय ही शाहजहाँ के द्वारा बनवाया गया था। चलिए चौवालीसवां नंबर प्रश्न देखिए, कहता है दुर्गा पूजा मुख्य रूप से भारत के किस राज्य में मनाई जाती है? तो याद रखिएगा पश्चिम बंगाल। पश्चिम बंगाल में जो है दुर्गा पूजा काफ़ी धूमधाम से मनाई जाती है और बड़े लार्ज स्केल पे। वैसे तो दुर्गा पूजा उत्तर भारत में प्रायः प्रमुख जितने भी राज्य हैं सभी राज्यों में मनाया जाता है, लेकिन बंगाल में बंगाल की यह विशेषता है कि पश्चिम बंगाल में दुर्गा पूजा जो है वो छोटे बड़े जितने भी समुदाय हैं सभी लोगों के द्वारा काफ़ी हर्षोल्लास से एवं काफ़ी बड़ी संख्या में मनाया जाता है। यही कारण है कि जीके जीएस में यह प्रश्न जो है आपको देखने को मिलेगा कि पश्चिम बंगाल का जो है फेमस त्यौहार कौन सा है, तो इसका भी सही जवाब आपका दुर्गा पूजा ही होता है। पैंतीस पैंतालीसवां नंबर प्रश्न को हम लोग देखने वाले हैं। कहता भारत का कौन सा सांस्कृतिक त्यौहार फसल के मौसम की शुरुआत का प्रतीक है और रंगीन पत, पतंगों को उड़ाने के लिए मनाया जाता है? तो ये मकर संक्रांति होगा। मकर संक्रांति के शुभ अवसर पर आप जानते ही होंगे कि पतंगबाजी करने का प्रचलन है। मकर संक्रांति प्रायः जो है जनवरी में मनाया जाता है और जनवरी में जो है चौदह जनवरी के आसपास यह मनाया जाता है। हालांकि यह निश्चित तिथि नहीं है, लेकिन वो संक्रांति की निर्धारण के कारण इसका जो है तिथि बदलता भी रहता है। लेकिन यह एक ऐसा पर्व है मकर संक्रांति जिसमें कि पतंगबाजी करने का अर्थात पतंगों को उड़ाने की परंपरा शुरू से है और यह फसल का जो है शुरुआत होने का प्रतीक है कि भारतीय फसल जो हैं, जो भी खाद्य फसल, चाहे वो आप गेहूँ लीजिए, धान लीजिए, मक्का लीजिए, उस फसल का शुरुआत होने का प्रतीक है। तो आप इसका जवाब निश्चित रूप से अब नहीं बोलेंगे कि इसमें पतंगबाजी भी किया जाता है, तो वह कौन सा पर्व है? तो मकर संक्रांति। छियालीसवां नंबर प्रश्न देखिए, स्टार्टअप इंडिया योजना के तहत 31 दिसंबर 2022 तक वित्त पोषण के लिए स्वीकृत कुल राशि क्या है? तो यह जो है करंट से जुड़ा हुआ प्रश्न है, तो 450 करोड़ से 500 करोड़ इसका आंसर सही आंसर है। सैंतालीसवां नंबर प्रश्न देखिए, खतरनाक पदार्थों से स्वास्थ्य पर पड़ने वाले प्रभावों में पर्याप्त कमी लाने और शहरों तथा लोगों पर पड़ने वाले प्रतिकूल प्रभावों को कम करने के लिए 2023 तक का क्या लक्ष्य है? इसका सही जवाब ऑप्शन नंबर ए 3.9 और 11.6 है। चलिए अड़तालीसवां नंबर प्रश्न देखिए, यह भी जो है करेंट से जुड़ा हुआ साइंस एवं टेक्नोलॉजी क्षेत्र का क्वेश्चन है। क्वेश्चन आपका है, कौन सा इसरो केंद्र अंतरिक्ष यान के लिए इलेक्ट्रो ऑप्टिक सेंसर और ऑप्टिक्स के डिजाइन, विकास और उत्पादन के लिए जिम्मेदार है? तो इसका सही जवाब ऑप्शन नंबर दूसरा इलेक्ट्रो ऑप्टिक्स सिस्टम के लिए प्रयोगशाला है। उनचास नंबर प्रश्न आप देखिए आपके स्क्रीन पर ये रहा, भारत में कौन सा मौसम गर्म और शुष्क मौसम की विशेषता वाला होता है जो उच्च तापमान और शुष्क परिदृश्य के लिए जाना जाता है? तो सही जवाब ग्रीष्म ऋतु है। चलिए अब इस सेशन का हम लोग सबसे लास्ट प्रश्न को देखते हैं जो कि पचासवां नंबर प्रश्न है और यह भी डाटा से रिलेटेड प्रश्न है। जैसा कि मैंने बताया कि डाटा से रिलेटेड प्रश्नों का एक जितना भी निचोड़ कलेक्शन है उसका हमने प्लेलिस्ट में या फिर Knowledge Track 24 के वीडियो लिस्ट में जाइए, उसमें आपको एक ऐसा वीडियो मिलेगा जिसमें कि जितना भी हिस्ट्री का डाटा से सेलेक्टेड चीज़ है उसका हमने निचोड़ रूप से वहाँ लिख दिया है और बस आपको ज़रूरत है उस डाटा को देख करके याद करने की। अगर दो या तीन बार याद कर लेते हैं तो इस रूप से वह लिखा गया है कि निश्चित रूप से आपके दिमाग में वो एडजस्ट हो जाएगा। और देखिए जो स्टूडेंट इससे पहले याद किए होंगे बिल्कुल रूप से उनको ये प्रश्न दिख रहा होगा कि हमने जो डाटा तैयार किया उस डाटा में से यह डायरेक्ट प्रश्न पूछा गया और ये पूछा भी जाता है। ये मैं ऐसा दावा नहीं कर सकता हूँ कि हमने लिखा है उसी से यह प्रश्न पूछा गया है, क्योंकि ये प्रश्न ही डाटा वाइज इस तरह से होते हैं कि जितने भी एग्जामिनेशन आते हैं उसमें सभी एग्जामिनेशन में पूछे जाने की बिल्कुल संभावना इसकी बनी रहती है। तो यदि आप पूर्व से तैयारी कर रहे होंगे तो फिर आप जानते ही होंगे कि पुराणों की संख्या कुल कितनी है, तो 18। बस यही प्रश्न जो है पूछा गया है। चलिए हम लोगों ने सभी 50 जनरल अवेयरनेस के प्रश्नों को देखा। आगे के सेक्शन क्वांटिटी एप्टीट्यूड से हैं। क्वांटिटी एप्टीट्यूड के भी प्रश्न काफ़ी आसान हैं।
तो लेकिन वीडियो लंबा ना हो जाए इसलिए हम लोग यहीं पे इसको समाप्त करते हैं। उम्मीद करते हैं कि एम्स द्वारा जो टीसीएस कंपनी ने निर्धारित परीक्षा का यह मानक तैयार किया था और प्रश्न डाले थे, वे प्रश्न देख करके आपको कुछ ना कुछ यह ज़रूर समझ में आया होगा कि इसमें हिस्ट्री के प्रश्न, इकोनॉमिक्स के सेक्शन के प्रश्न ज़्यादा संख्या में पूछे गए हैं और साथ ही साथ जो है जनरल अवेयरनेस के अंतर्गत जो भी टॉपिक आते हैं, चाहे वो हिस्ट्री का सेक्शन हो, ज्योग्राफी हो, पॉलिटी हो, ये सभी प्रश्न थोड़े मात्रा में दिए गए हैं। तो आपको निश्चित रूप से ये सभी पचासों प्रश्न को आकलन करके यह देखने और सीखने को मिलेगा कि किस प्रकार के प्रश्न जो है एम्स के आने वाले जो भी विज्ञापन है उसमें लोअर डिविजनल क्लर्क के लिए जो एग्ज़ाम होने वाला है उसमें पूछा जाएगा। उम्मीद करते हैं कि ये वीडियो का सेशन देख करके आप काफ़ी सीख पाएंगे और आपको इससे काफ़ी आसानी होगी अपनी तैयारी को एक नया रफ्तार देने में और अपने आप को स्वयं को आकलन करने में भी। चलिए मिलते हैं वीडियो के नए सेशन में, तब तक के लिए जय हिंद, जय भारत।